हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम aiims jodhpur के 2024 के फर्स्ट राउंड counselling के बारे में पूरी जानकारी हासिल करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम ऑल कैटेगरी का cutoff और रैंक, marks सब कुछ कवर किया है। आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आएगी। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा लेना ताकि आपको अगले वीडियो का सूचना जल्दी मिल सके। aiims jodhpur में सीट की अगर बात करें तो 125 एमबीबीएस सीट है। इसमें से ओपन कैटेगरी के लिए 49 सीट्स है और ओपन पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए 2, ओबीसी कैटेगरी के लिए 33, ओबीसी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए 1, एससी कैटेगरी के लिए 17, एससी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए 1, एसटी कैटेगरी के लिए 8, ईडब्ल्यूएस के कैटेगरी के लिए 12, जनरल ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए 1, इस प्रकार के कैटेगरी वाइज 125 एमबीबीएस सीट है। aiims jodhpur में इस साल यानी 2024 में पिछले साल की तुलना में हर कैटेगरी का marks और रैंक हाई हुआ है। फिर भी कहे तो aiims का डिमांड अब बढ़ने लगी है, क्योंकि aiims तो aiims ही होता है। यहाँ की cutoff देखें तो इस साल यानी 2024 में पहली राउंड का क्लोजिंग रैंक जनरल कैटेगरी के लिए 374 था और 708 marks लाने वाले स्टूडेंट को यहाँ पर एमबीबीएस में एडमिशन मिला है। ठीक उसी तरह पहली राउंड का क्लोजिंग रैंक ओबीसी कैटेगरी के लिए 695 था और 705 marks लाने वाले स्टूडेंट को यहां पर एमबीबीएस में एडमिशन मिला है। एससी कैटेगरी के लिए पहली राउंड का क्लोजिंग रैंक 4912 था और 685 marks लाने वाले स्टूडेंट को यहां पर एमबीबीएस में एडमिशन मिला। ईडब्ल्यूएस के कैटेगरी के लिए पहली राउंड का क्लोजिंग रैंक 805 था और 705 marks लाने वाले स्टूडेंट को यहां पर एमबीबीएस में एडमिशन मिल गया है। एसटी कैटेगरी के लिए पहली राउंड का क्लोजिंग रैंक 10,281 था और 675 marks लाने वाले स्टूडेंट को यहां पर एमबीबीएस में एडमिशन मिल गया है। फ्रेंड्स, कुछ और भी कैटेगरी है जो सब वीडियो में कहना संभव नहीं है। सब कैटेगरी की अगर बात करेंगे तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर मन में कोई संदेह है तो ज़रूर कमेंट करें। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन को भी दबा लो ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो का सूचना आपको मिल सके। धन्यवाद।